दोस्तों कैसा रहेगा अगर मैं आपसे कहूं कि आप फाइनल बोर्ड एग्जाम में बिना क्वेश्चन का पूरा सॉल्यूशन लिखे भी पूरे मार्क्स ला सकते हैं?
नहीं, मैं नहीं मानता।
जी हाँ, यकीन नहीं हुआ आपको, चलिए छोड़िए। अब ये बताइए कैसा रहेगा अगर मैं आपसे कहूं कि आपको जो सवाल नहीं आता आप उसमें भी नंबर लेकर आ सकते हैं।
अरे नाना जी टांग, अरे
जी हाँ, यकीन नहीं हो रहा क्या मेरी बातों पे?
नहीं।
लेकिन ये बिल्कुल सच है। मैं विद प्रूफ आपको आज ये चीजें बताने आया हूं। marking scheme के अंदर से कुछ ऐसी बातें मैंने पॉइंट आउट करी हैं, कुछ ऐसी बातें मैंने नोटिस करी हैं जो कि आपके फायदे के लिए हैं। पढ़ने वाले बच्चों को भी फायदा देंगी, जो नहीं पढ़ने वाले हैं उनको भी फायदा देंगी।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तो ये वीडियो एंड तक ध्यान से देखिए और समझिए इन सारी बातों को, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा नंबर लेकर आ सकें। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। उससे पहले वीडियो को लाइक करके अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो चीजें जो आपके लिए फायदेमंद हैं, जो कि आपका टाइम भी बचाएंगी और आपको मार्क्स भी दिलाएंगी, पढ़ने वाले बच्चों की भी हेल्प करेंगी और जो नहीं पढ़ने वाले बच्चे हैं इनको भी नंबर लूटने में हेल्प करेंगी। ध्यान से देखिएगा। हमने सैंपल क्वेश्चन पेपर की तो बात कर ली है, आपने भी सॉल्व करे होंगे सैंपल पेपर्स, मैंने भी आपको बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों ही सॉल्व करवा दिए थे सेक्शन ए। अब मैं आपसे बात करने जा रहा हूं marking scheme की, जो CBSE की तरफ से बताया गया है कि कैसे कैसे आपको नंबर दिए जाएंगे। ध्यान से समझना जो चीजें मैंने यहाँ पर नोटिस करी है, पॉइंट आउट करा है। देखिए, हम मैथ बेसिक का एग्जांपल लेते हैं। ये है मैथ्स बेसिक की marking scheme CBSE की तरफ से जो बताई गई है। और CBSE आपसे कह रही है कि अगर आपने क्या करा, आपने कुछ भी नहीं करा, अगर आपने सिर्फ क्वेश्चन का नंबर लिखा, क्वेश्चन नंबर चार, और सही ऑप्शन लिख दिया, बस आपको इतना करने पर ही पूरा का पूरा एक नंबर दे दिया जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। आपने कोई कैलकुलेशन नहीं करी, कोई सॉल्यूशन नहीं करा, कुछ भी नहीं करा, आपने सिर्फ क्वेश्चन का नंबर लिख के सही ऑप्शन लिख दिया, पूरा एक नंबर ले लीजिए आप।
अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।
अब देखिए आप ऑप्शन कितने तरीकों से लिखते हैं। पहला तरीका यह होगा आंसर लिखने का कि आप पूरा का पूरा सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को और फिर आंसर आएगा, वो आंसर आप लिखेंगे। दूसरा तरीका यह होगा कि आप माइंड में ही सोच लेंगे, क्वेश्चन पढ़ेंगे, माइंड में आपको आंसर क्लिक हो जाएगा, यार इसका आंसर तो ये वाला ऑप्शन है, आप लिख देंगे। और तीसरा तरीका यह होगा कि आप आगे पीछे वाले से पूछ लेंगे, भैया बता दे कौन सा है इसका, चौथे का क्या है, वो बताएगा आपको, बी लगा दे, बी लगा दे, आपने बी लगा दिया और इत्तेफाक से वो सही हो गया तो भी एक नंबर आपको मिल जाएगा। तो ये तीन तरीके आपके पास होंगे प्रैक्टिकली अगर मैं बात करूं।
बात तो सही है। <laughs>
अब देखिए इसको थोड़ा और गहराई से समझते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा क्या गया था, पूछा यह गया था कि graphically the pair of equations given by, कि आपको ये जो इक्वेशंस दी गई हैं ये क्या है, क्या ये कोइंसिडेंट है, क्या ये इंटरसेक्टिंग है, क्या ये पैरेलल है। आपने कुछ नहीं करा, सिर्फ ध्यान से देखा कि यहाँ पर ना दो तीन छः तीन गुना हो रहा है, यहाँ पर नीचे जो है वन है, यहाँ पर थ्री तीन गुना हो रहा है, मतलब A one A two B one B two बराबर है, लेकिन बी वन बी टू और सी वन सी टू बराबर नहीं है। तो जब भी ए वन ए टू और बी वन बी टू बराबर होते हैं लेकिन बी वन बी टू और सी वन सी टू बराबर नहीं होते, ये केस कौन सा है, पैरेलल होने का है। तो सिंपल एज that, आपने माइंड में ये बातें क्लिक कर ली और आपने सिर्फ और सिर्फ कुछ सॉल्यूशन नहीं दिखाकर अगर आपने सिर्फ यही लिख दिया कि ऑप्शन फोर मतलब फोर क्वेश्चन का ऑप्शन भी पैरेलल सही जवाब है, एक नंबर आपको मिल जाएगा। तो इसका मतलब सेक्शन ए में सिर्फ आपको सही ऑप्शन लिखने पर ही नंबर दिया जा रहा है, बहुत ही तगड़ी बात है। अब वो आप कैसे भी लिखें, चाहे आप पूरा सॉल्व करके निकाल लें, चाहे माइंड में ही क्लिक करके आंसर लिख दें या किसी से पूछ के लिख दें, वो डिपेंड नहीं करता, लेकिन आपको अगर आपने सही लिखा है पूरा एक नंबर मिलेगा। तो यहां पर मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि आप अगर आपका ऑप्शन सही आपको पता चल जाता है, फटाफट से डायरेक्ट लिख दो और पूरा नंबर ले लो, ऐसे आपका टाइम बचेगा आगे के बड़े सवाल सॉल्व करने के लिए। और अगर आपके पास टाइम है तो आप सॉल्यूशन भी दिखा सकते हैं, ठीक है जी, ऐसा नहीं है कि नहीं दिखा रहा। अगर आपके पास टाइम है सॉल्यूशन करके दिखाओ, टाइम की कमी पड़ रही है तो आप डायरेक्ट आंसर लिखो, सही आंसर लिखो, एक नंबर पूरा पाओ। अब ऐसा नहीं है कि ये चीज़ सिर्फ मैथ में फॉलो होगी, जी नहीं, ये चीज़ हर सब्जेक्ट में फॉलो होगी। सोशल साइंस क्यों ना हो, साइंस क्यों ना हो, इंग्लिश क्यों ना हो, अगर एम सी क्यू है तो आप फॉलो कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर सोशल साइंस के अंदर भी सेम चीज़ फॉलो हो रही है कि भैया जी क्वेश्चन का आंसर लिख दो डायरेक्ट और नंबर पूरा का पूरा एक ले लो। साइंस में फॉलो हो रही है। अब साइंस में देखिए एक एक नंबर वाले सवाल है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन लिखा हुआ है, आंसर लिखा हुआ है। अब ये कैसे लिखा आपने, खुद से करा, टीप के लिखा, अंदाजा मारा, तुक्का मारा, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर सही लिखा पूरा एक नंबर आपका है। जैसे कि यहाँ पर हम देखें क्वेश्चन नंबर इलेवन साइंस का हम यहाँ पर देखें तो इलेवंथ क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन तीन फिगर है, इसमें से कौन सी फिगर हमें सही मूवमेंट दिखा रही है। तो हमने नजर मारी, यहाँ पर रूट्स नीचे जा रही हैं और रूट जड़ें नीचे जमीन की तरफ ही फैलती हैं और पौधा हमारा ऊपर जा रहा है और पौधा हमेशा सनलाइट को देखता हुआ ऊपर की तरफ बढ़ता है, इसका मतलब सी वाला ऑप्शन सही है। तो सिर्फ हमने क्या करा, डी सी ओनली, और यही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि ग्यारहवें का डी सी ओनली, बस इतना कर दिया आपने तो एक नंबर पूरा का पूरा मिल जाएगा। मतलब सेक्शन ए आपको नंबर लुटवा कर दे सकता है। जी हाँ, आप डायरेक्ट आंसर लिखिए और फटाफट एक एक नंबर लेते चले जाइए। ये चीज आपको ध्यान रखना है, सेक्शन ए आपके लिए बहुत बढ़िया चीज है नंबर लूटने के हिसाब से। तो सेक्शन ए से कैसे नंबर लूटने हैं, नहीं पढ़ने वाले बच्चों को भी मैंने एक रास्ता दिखा दिया है। अब हम बात करेंगे आगे के सेक्शंस की, कैसे कहां पर आप नंबर ले सकते हैं। अगर आपको सवाल नहीं भी आता ना करना कोई सवाल, जब भी आप नंबर ले सकते हो सवाल के कैसे ले सकते हैं मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिए।
तुम बहुत मस्त काम करते हैं मकसूद भाई।
यहाँ पर सेक्शन बी की बात हो रही है। देखिए यहाँ पर स्टेप के नंबर हमें पता है कि क्या करने के कितने नंबर CBSE आपको देगी, पहले से बता रखा है। तो मान लीजिए ये एक सवाल है कोई सा, अब हमें नहीं आता ये सवाल सॉल्व करना, लेकिन आपने सवाल पढ़ा, यहाँ पर हमें लिखा हुआ है कि इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन। अब इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन की पहचान या कंडीशन कब है कि जब दो लाइनें एक के ऊपर एक आ जाती हैं तो इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन आते हैं। और इसकी कंडीशन की पहचान क्या है कि A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two बराबर होता है। बस अगर आपको इतनी बात भी पता है ना, सवाल सॉल्व नहीं करा अभी, इतनी बात हमें पता है, कॉन्सेप्ट है ये, तो अगर आपने इतनी भी बात लिख दी कि भैया जी लीनियर इक्वेशन के हिसाब से इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन कब होंगे, जब A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two बराबर होगा, और हमने उसकी वैल्यू लिख दी, इतना करने पर भी आधा नंबर आपको मिल जाएगा। जी हाँ, सवाल सॉल्व करें ना करें, नहीं आता छोड़कर मत आइए, मैं यही आपको समझाना चाह रहा हूं, कोई भी सवाल छोड़कर मत आना, गिवन लिखने के भी आपको नंबर मिलते हैं। आगे देख लो, यकीन नहीं हो रहा तो जी हाँ यहाँ पर देख लो, यहाँ पर ये फिगर दे रखी है। अब आपको कुछ नहीं आता, आपको कुछ नहीं पता कैसे क्या करूं, क्या प्रूफ करूं, क्या फाइंड करूं, कुछ भी नहीं आता ना, कोई बात नहीं, छोड़ के मत आना, नंबर दिलाएंगे। कैसे दिलाएंगे बताता हूं। देखिए यहां पर ये आपको दिख रहा है, इसका मतलब यहां पर नब्बे डिग्री का एंगल बन रहा है। अब यहां पर क्या करा हमने, ए बी डी ट्रायंगल लिया, सी बी ट्रायंगल लिया। अब हमें पता है कि ए डी बी यहां पर नब्बे डिग्री का एंगल है, तो यहां पर ए डी बी बराबर सी ई बी और सी ई बी, यहाँ पर सी ई बी ये भी नब्बे डिग्री का है, तो दोनों नब्बे के हमें पता है क्योंकि यहाँ पर इस तरीके से आपका ऐसे करके बना हुआ है, ये रहा यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर और यहाँ पर, इसका मतलब ये नब्बे डिग्री के हैं। अगर आपने इतना भी लिख दिया तो आधा नंबर आपका। जी हाँ, समझ में आ रही है बात, गिवन लिखने के भी नंबर है। तो भैया जी कोई भी सवाल आपको छोड़कर आने की जरूरत नहीं, आप किसी भी सवाल में आप ये चीज देख सकते हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं पता, जो सवाल में दे रखा है वही लिख दो, उसके भी नंबर ले लो। CBSE तो ये कह रही है आपको, जैसे कि यहाँ पर ये सर्कल दे रखा है, कुछ नहीं पता आपको क्या करना है कैसे करना है। भाई हमने माना जो ए ओ जो है, ओ जो है वो सेंटर है, यहाँ पर ए बी जो है वो कोड है, ये लिख दिया ए बी कोड है, रेडियस जो है वो फाइव सेंटीमीटर है, यहाँ पर दिख रही है, और इस तरीके से ये चीजें हो रही हैं। इतना लिखने पर आधा नंबर, सॉल्व करो ना करो वो बात की बात है, वो करोगे तो उसका भी नंबर मिलेगा। तो इसका मतलब यह है कि आपको ये समझना है कि सवाल आपको कोई भी मैथ्स के अंदर छोड़कर नहीं आना है।
चप्पल छोड़ गया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट, हम फर्स्ट।
एक चीज और ध्यान रखना, एंड में जो चीज आपसे पूछी है आपको वो अलग से लिखना पड़ेगी, उसका अलग से एक नंबर मिलेगा आपको। कहीं पर एक नंबर है, कहीं पर आधा नंबर है। तो सवाल अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो ऐसा नहीं सिर्फ वैल्यू निकाल के छोड़ के आ गए, जी हाँ, पूरा एंड में लिखना कि ये चीज ये निकलवाई थी और ये चीज ये है, इस चीज का एक नंबर मिलेगा पूरा पूरा या आधा नंबर मिलेगा। ये बात पता होती है टॉपर्स को, जब तो वो लाते हैं नाइन्टी फाइव नाइन्टी प्लस। आपको पता नहीं होती, आपने सॉल्व करा आगे एक्स बराबर ये खत्म, भैया वो एक्स क्या निकाल रहे हो, बिल्डिंग की हाइट निकालो तो लिखो लास्ट में बिल्डिंग की height, height of the building is this, इस तरीके से उस चीज के भी नंबर होते हैं। और यही छोटे छोटे नंबर जुड़कर आपके जो ओवरऑल नंबर हैं, ओवरऑल परसेंटेज है, उसको बढ़ाते हैं।
और चीजें दिखाता हूं, रुको जरा सब्र करो। और चीजें देखिए जहां पर आपको नंबर मिल रहे हैं। यहां पर एक प्रूफ that वाला क्वेश्चन है। अब आपको मान लीजिए प्रूफ करना नहीं आता, कैसे शुरुआत करूं, क्या करूं, कुछ नहीं पता, नंबर दिलवाऊंगा आपको। कैसे मिलेंगे देखिए समझिए। यहां लिखा हुआ है sine theta plus cos theta बराबर है रूट थ्री। हमें प्रूफ करना है ये कि tan theta plus cot theta. अब यहां पर हमें रूट नहीं नजर आ रहा, इसका मतलब हमें ये रूट खत्म करना है। अब रूट थ्री का रूट खत्म करने के लिए हम क्या करेंगे, हम स्क्वायर करेंगे। स्क्वायर करेंगे, जब किसी भी हम रूट वाले नंबर का स्क्वायर करते हैं तो रूट हट जाता है, आपको ये बात पता होगी। तो हम यहाँ पर इसका सिर्फ और सिर्फ क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। अगर आपने सिर्फ इतना भी कर दिया, जी हाँ इतना कर दिया, नंबर मिल गया आपको। कैसे, यहाँ पर देखिए ना, यहाँ पर ये था, इसका यहाँ पर स्क्वायर करा तो इस साइड का भी स्क्वायर हो गया और यहाँ पर इसका जो है स्क्वायर होने से रूट हट गया। सिर्फ इतना करते ही आधा नंबर ले लीजिए, मिल गया आधा नंबर। कुछ भी नहीं करा अलग से, कुछ भी बात नहीं हुई। अब देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये कुछ इस तरीके से बन गया। अगर आप इसको देखेंगे क्या बन गया, ये आप ए मान लो, प्लस का प्लस, ये बी मान लो, इसका स्क्वायर है तो पूरे का स्क्वायर। अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला तो खोलना आता है ना, कितना सिंपल होता है। ए का स्क्वायर होता है प्लस बी का स्क्वायर होता है प्लस टू ए बी होता है, ये होता है ना। बस इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पे खोल दिया, ए का स्क्वायर बी का square plus two A B बराबर में तीन था, ये लिख दिया। अगर इतना भी कर दिया तो आधा नंबर और ले लो, एक नंबर आपको मिल गया। और ये सवाल आपको आता नहीं था, जी हाँ देखा आपने। तो जो सवाल नहीं आता उसमें भी आप नंबर लूट सकते हो। मैं ये बात आपको बताना चाह रहा हूं marking scheme की हेल्प से। तो इस तरीके से हमने सिर्फ क्वेश्चन को देखा, हिंट ली और हिंट लेते ही जो एक नंबर आपका कट रहा था वो अब आपको मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, प्रेजेंस ऑफ माइंड अपना बना के रखना है डे वन से और पहले ही घंटे पहले ही मिनट के एग्जाम से। तो ये चीज़ आपको अब आगे और सॉल्व कर लोगे और नंबर ले लेंगे। अब ये डिपेंड करता है आपकी स्किल्स के ऊपर कि आप कैसे सॉल्व करते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि सवाल कोई भी छोड़ना नहीं है। कोई सवाल अगर नहीं आता इन केस तो उसका गिवन लिख कर आओ, गिवन लिखने के ही आधे या एक नंबर आपको मिल जाते हैं। और कुछ और चीजें एक्स्ट्रा कर सकते हो अपने पास से तो वो भी कर दो और ज्यादा नंबर मिल जाएंगे। शेप्स की बात करें, अगर कोई फिगर बनाने को आ रही है, नंबर दिलवाऊंगा आपको। जी हाँ देखिए यहां पर कुछ भी नहीं करना, अगर आपने सिर्फ फॉर्मूला लिख दिया, यहां पर वॉल्यूम की बात हो रही है, कोनिकल डिप्रेशन है, अगर आपने कोन के वॉल्यूम का फॉर्मूला लिख दिया जो कि होता है one third pi r square h, number ले लो, आधा नंबर है इस बात का, फॉर्मूला लिखने का ही नंबर मिल रहा है आपको, तो सवाल छोड़कर मत आना। फॉर्मूला लिख दिया, अगर फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आपने वैल्यूज रख दी, सिर्फ रख दी तो भी आपको नंबर मिल जाएगा, और सॉल्व भी कर दी तो पूरा डेढ़ नंबर ले लो। तो इसका मतलब सिर्फ फॉर्मूला लिख दो, वैल्यू लिख दो, इसका भी नंबर मिलेगा। सॉल्व कर दोगे तो अच्छी बात है, अगर नहीं हो पा रहा है सॉल्व, लिख कर आना, छोड़कर मत आना। बस मैं ये कह रहा हूं आपसे, कोई भी सवाल मत छोड़ना। तो मैथ्स की बहुत सारी बातें मैंने आपको बता दी जो अब आप सवाल नहीं छोड़ेंगे और नहीं आते हुए सवाल में से भी नंबर लूटेंगे। साइंस के अंदर भी कुछ कुछ ऐसा ही है। यहाँ पर अगर मैं सवाल देखूं, लिखा हुआ ट्वेंटी टू कि how is the mode of action in beating of heart, दिल के धड़कने की जो प्रतिक्रिया है वो रिफ्लेक्स एक्शन से किस तरह अलग है। गिव फोर एग्जाम्पल्स, चार एग्जाम्पल देने हैं, दो नंबर का सवाल है, मतलब हर एक एग्जाम्पल देते ही आधा नंबर आपका हो जाएगा। और यही बात साइंस की marking scheme भी हमसे कह रही है कि अगर आप चार पॉइंट लिख देते हैं, हर पॉइंट का आधा नंबर है, तो दो नंबर इस तरीके से मिल जाते हैं। आप सिर्फ चार पॉइंट आप लिख दो बना के। अब ऐसे सवालों को ना टेबल की फॉर्म में लिखा करो, इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए टेबल बनी हुई है, ऐसे नहीं पैराग्राफ लिखे हुए कि दिल ऐसे धड़कता है, रिफ्लेक्स एक्शन, नहीं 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 भैया, ये दिल का धड़कन है, ये रिफ्लेक्स एक्शन है। अब चार पॉइंट अपने पास से लिख दो कि भैया जो बीटिंग ऑफ हार्ट है, दिल का धड़कना है, वो क्या है, हम उसको अपनी इच्छा से कंट्रोल नहीं कर सकते, वो तो एक चीज है, एक्टिविटी होती रहती है। लेकिन ये जो रिफ्लेक्स एक्शन है ये कब होते हैं, जब कोई सडन एक्शन होता है उसके रेफरेंस में होती है। एकदम सुई चुभ गई, ये हो गया रिफ्लेक्स एक्शन, एकदम से जो होगा सडन, ठीक है, किसी चीज के होने से होगा, ये हमने लिख दिया। They do not need any kind of stimulus to work. अब इसको किसी स्टिमुलस की जरूरत नहीं है, मतलब दिल धड़क रहा है धड़कता ही रहेगा, किसी चीज की जरूरत नहीं कि वो चीज होगी जब ही धड़केगा। अगर दिल की धड़कन ऐसी हो जाए, नहीं भैया ये खिलाओ जब धड़कूंगा तो हो जाएगा आपका काम, ये तो धड़कता रहेगा, इसको कुछ ही स्टिमुलस की जरूरत नहीं है। लेकिन इसको स्टिमुलस की जरूरत है। सुई चुभेगी एकदम से होगा, हाथ जलेगा एकदम से होगा, तो एक स्टिमुलस चाहिए। सुई चुभे, आज हाथ जबे, कोई नोचे खोचे, कुछ जल जाए, जब भी स्टिमुलस होगा, एकदम से कोई आगे आ जाए, एकदम से ऐसे हो जाते हैं ना हम, तो वो चीज़ें एक स्टिमुलस चाहिए होता है। ऐसे आपने कोई भी चार पॉइंट लिख दिए तो आपका काम हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आप अपनी तरफ से सोच के चीज़ों को लिख देंगे जो कि सही होंगी, आपको नंबर दिलाएंगी। तो दोस्तों यह मेरी कोशिश थी जिसके अंदर मैंने आपको बताई marking scheme की क्या इंपॉर्टेंस है और कैसे उसको जानकर आपको उसका फायदा उठाना है, कैसे कैसे कहां पर किस किस चीज़ के कितने कितने नंबर होते हैं, ये चीज़ मैंने आपको बताई है। अब इस चीज़ को आप भी एक बार देख लीजिए हर एक सब्जेक्ट की कि क्या चीज़ लिखने के कितने नंबर मिल रहे हैं, ताकि अगर आप पूरा सवाल भी ना करें, कहीं पर फंस जाए इनकेस, वैसे मैं चाहूँगा कि ना ही फंसे, आप सारे सवाल पूरे पूरे करके आए, बट इन केस कोई सवाल अटक जाए तो उसको छोड़कर ना आए और गिवन वगैरह लिख के आने पर आप उसके भी कुछ नंबर लेकर आ सके अपने फाइनल एग्जाम में, ताकि आपका रिजल्ट अच्छा हो सके। यही मेरी कोशिश थी, इसी नियत से मैंने ये वीडियो बनाई है कि आपका रिजल्ट अच्छा हो जाएगा थोड़ा सा मेरी इस वीडियो की हेल्प से। तो कैसी लगी आपको मेरी ये मेहनत और ये नियत, इस वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके जरूर बताएं मुझे, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए आप लोग अपने सभी स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, और सारे ही दोस्तों को भेज दीजिए, क्लास दसवीं वाले भी और क्लास बारहवीं वाले भी, ताकि सब बच्चों को पता लग जाए कि ऐसे इस इस चीज़ के इतने इतने नंबर लिखे लिखने हैं। और जो सेक्शन ए है वो तो भैया फ्री का हलवा है, मतलब यहाँ पर आपको सिर्फ आंसर लिखना है, कैसे भी करके सही आंसर लिखो, पूरे के पूरे एक एक नंबर लेते चले जाओ। तो इसके अंदर से कोई भी एक सवाल भी नहीं छूटना चाहिए, ये सोच के जाना कि बीस के बीस करके आने हैं मुझे। ऑल राइट, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आने वाली वीडियोस आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। लाइव सेशन स्टार्ट करने वाले हैं मैथ्स के भी और इंग्लिश के भी, जिससे आपको बहुत फायदा पहुंचने वाला है। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। बहुत ही जल्द लौटूंगा एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ। जय हिंद।